बैली फैट कैसे कम करें वो भी एक ethical तरीके से। अगर आपने हमारी ये वीदियो पूरी देख ली तो आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बैली फैट कम करने से पहले हमारे लिए ये जानना जरूरी है कि बैली फैट बढ़ता क्यूं है और ये पेट की चर्वी हद से ज़्यादा बढ़ जाए तो क्या होगा? दुनिया में 90% लोगों का बैली फैट इन तीन कारण से होता है sedentary life style, bad food choice and stress अगर आपकी sedentary life style है या फिर दिन भर आप उपिस में बैठे रहते हो ऐसे में अगर आप ज़्यादा कैलोरी लोगे तो उससे आपका वजन बढ़ जाएगा और बैली फैट आने के चांसे काफी हद तक बढ़ जाएंगे और हाँ जैसे जैसे आपकी उमर बढ़ती है आपके सरीर में फैट बन करने की स्यमता कम होती जाती है इसलिए आपने देखा होगा ज़्यादा उमर वाले अपना बैली फैट आसाने से कम नहीं कर पाते हैं एक तो सडेंटरी लाइब स्टाइल उपर से यह प्रोसर्स फूट यह आपके बैली फैट को हद से जादा बढ़ा देते हैं प्रोसर्स फूट फास फूट पे मेरी डेडिकेटेड वीडियो पड़ी है मेरे एप और यूटूब चैनल पे मिल जाएगा जाओ जाकर देखो स्ट्रस की वज़े से आपका कोटिसोल हार्मोन बढ़ जाता है और आपके पेट के आसपास फैट जमा हो जाता है याद रखिए अगर यह बैली फैट हद से जादा बढ़ गया तो आपकी बोडी में यह ठेट सारी बिमार्या एंटर कर जाएंगी अब जानते हैं ऐसे कौन से तरीके हैं जिनसे आप अपने बैली फैट को कम कर सकते हो नमबर वन डाइट मोडिपिकेशन नमबर दो एक्सेसाइज नमबर थ्री योगा बस ये तीन चीज़े कर लो मैं आपको 100% गारंटी देता हूँ आपका बैली फैट कम हो जाएगा आपको एक्जामपल से समझात रोहित जिसकी उमर 40 साल है और वो अपने बैली फैट से परिशान है काफी फरियास करने के बाद भी उसका बैली फैट कम नहीं हुआ तो ऐसी कंडिशन में रोहित ने क्या करना चाहिए देखो हर किसी की बोडी अलग-अलग तरीके से रियाट करती है हर किसी इंसान का व्य के लिए लागू होगा चाहे आपका बोडी टाइप कुछ भी हो आप अपना बैली फैट अपना पेट की चरवी को कम कर जाओगे बस आपने ये पॉइंटों को नोट डाउन कर लेना अपनी डाइडी में सबसे पहले आपने सिंपल कार्बोहाइडरेट को अवोइड करना ह ये कुछ एक्जामपल है सिंपल कार्बोहाइडरेट का जिनको आपने अवोइड करना है इनमें हाई अमाउंट में सुगर होता है ये जल्दी डाइडेस भी हो जाते है और भूग भी जल्दी लगती है और आप ज़्यादा खाने लग जाते हो इनमें फाइवर और नूट क्रिशन भी प्रोवाइड हो जाते हैं तो याद रखिए कल से सिर्फ कार्बोहाइडरेट काना है नमबर टू डेली चार पांस लीटर पानी प्यों सुबह उठकर दो गिलास गुनगुना पानी जरूर पीए और हाँ जब भी आप खाना खाओ उससे एक या दो घंटे पहल ना कुकिंग ऑईल की मदद से बनाते हैं ऐसे मैं एक अच्छी क्वालिटी का कुकिंग ऑईल होना जरूरी है अच्छा कुकिंग ऑईल वाला वीडियो आपको हमारे एप में मिल जाएगा जाकर देखो नमबर फोर अवाइड जंग फूट भाहिया जंग फूट अवाइड नहीं किया तो आपके बैली फैट को बहार आने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती नमबर फाइब टेक वेजिटेवल सेलेड भाई जितने भी वेजिटेवल सलाद हैं गोबी टमाटर केरेट चकुंदर कुछ भी सब को एट कर लो एटलीस दिन में एक बार ज़रूर खाओ नमबर शिक्स अपना ब्रेक फास्ट लांच डिनर टाइमिंग सेट कर लो रात को आठ बजे से पहले पहले अपना डिनर कर लो नमबर सेवन यह थोड़ा मोस्ट इंपोर्टेंट हैं यह मैं एकसर अपनी हर बीडियो में बताता हूं जी हां आपके खाने में यह 6 न् यूट्रेंट को कितने मात्रा में लेना है तो भई या क्वालिटी केप्चर एप डाउनलोड करो ना जस्त एक रुपे में एक रुपे में आपका डाइट प्लान बन रहा है जलती से डाउनलोड करो आपको कॉल सपोर्ट चैट सपोर्ट एकसरसाइज योगा सब मिलेगा देखो आपको इंटरनेट पे बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी जो बोलते हैं साथ दिन में साथ केजी वजन कम करो दस दिन में दस केजी वजन कम करो ऐसा चमतकार हमसे ना हो पाएगा सड़न वेट लॉस से आपको हार्ट अटेक भी आ सकता है ऐसा मैं नहीं दुनिया बहुर्णेद और हां याद रखिए आपने अपना ब्लीट कम करना है ना कि अपना बॉड़ी का मसल मास कुछ लोग अपने बॉड़ी का फेट कम करने के चकर में मसल मास भी गवा देते हैं यह तब होता है जब आप किसी नौशिख्य अपना डाइट प्लान बनाते हो इसी के साथ वीडियो का पहला पार्ट खतम होता है दूसरे पार्ट में हम आपको एक्सेसाइज और योगा बताएंगे जिनसे आप अपने बैली फैट को आसानी से दूर कर सकते हो